पहली बात तो ये है कि आप खुद को बांध ही क्यों रहे हैं और फिर खुद को उससे बाहर निकालने में समय भी लगा रहे हैं। फाइदा क्या है खुद को इस तरह से बांधने का और फिर वापिस उसी को खोलने का। वैसे एक इनसान के रूप में क्योंकि बहुत एक शरीर की खास सीमाय होती हैं। वो कुछ चीजें कर सकता है, कुछ चीजें नहीं कर सकता है। हो सकता है कि कभी-कभी आपको आराम की भी जरूरत पड़े, लेकिन आपको ऐसा क्यों लगता है कि ये रुकना है। ये अगली गतिविदी के लिए देख रेका एक हिस्सा है, ठीक है। तो ये तनाफ को कम करने का धंदा बहुत लोग फ्री हो चुका है, और कोई शांत होने की चीजों से दूरी बनाने की और जो कुछ भी है, इन सब की बाते कर रहा है। पहली बात तो ये कि आप में इतना जहर है क्यों और अब आप उस जहर को निकालना चाहते हैं। पुद को बांधने या खोलने की जरूरत नहीं है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आपका उद्देश्य महत्वपूर्ण है। अगर आपका उद्देश्य आपके सीने में धड़क रहा है, तो कोई भी गतिविदी आपको बोजिल नहीं लगेगी। अब आपको काम करने में मज़़ा आएगा, क्योंकि अब ये बोज नहीं है। अब आप अराम करने के लिए मौका नहीं तलाशेंगे, अब हमेशा चलते रहने के लिए आप अफसर ढूडेंगे, और जब चलते रहने का उपियोग करता हूँ, तो समझ लीजे कि आप जिन्दा है, इसका मतलब है कि आप चल रहे हैं, आप रुके हुए हैं, आप जानते है इसका मतलब क्या होता है, नहीं नहीं, हम नहीं चाहते कि अभी हो, तो जीवन चलते रहने का ही नाम है, एक समय आएगा जब आपको जाना पड़ेगा, उसके बाद आप फिर से नहीं चल सकते, बस हो गया, इसलिए जब ये चल रहा है, तो रुकने और चलने के बारे में मत सोचिए, बस चलिए, चलिए और चलिए, क्योंकि जीवन का उद्देश ये बस चलना ही है, मैं आपको याद दिलाता हूँ, आप सब, आप में से कई सोच रहे होंगे, कि हमें कितना काम करना चाहिए, या कितना नहीं करना चाहिए, देखिए, ये सवाल तब पैदा होते है जब आपके पास पूरा करने के लिए कोई उद्देश नहीं होता, कोई ऐसा उद्देश ये जो आपसे भी बड़ा हो, अगर आपके दिल में ये नहीं है, तब हमेशा ये गणेट चलती रहेगी, कि मुझे क्या करना चाहिए, मुझे क्या नहीं करना चाहिए, कर नड में एक कहावत है जब भी कोई मरता है तो चार लोग को उसे उठा कर चलना पड़ता है उन में से तीन लोग सच में भार उठा रहे होंगे लेकिन एक व्यक्ति बस भार उठाने का दिखावा कर रहा होगा ठीक है, वो असल में कंदा देही नहीं रहा है और वो सोचता है कि वो स्मार्ट है नहीं, वो स्मार्ट नहीं है, वो मूर्ख है वो जीवन के सारे उनभव से चूपता जा रहा है इसलिए यहाँ चलने और रुकने जैसी कोई चीज नहीं है आप बस चल रहे हैं जब आप ठक जाएंगे तो वैसे भी बैट जाएंगे और जैसे ही उर्जा आजाती है, तो आप फिर से चल पड़ेंगे ठीक है? तो बंधन खोलने की इन सभी योजनाओं के लिए योजना मत बनाईए जब आप ठक जाते हैं, आप गिर जाते हैं और जाकर फिर वापिस आ जाते हैं जीवन इस तरह से होना चाहिए